हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपको लेके आई हूँ सारनाथ के बौद्ध टेंपल और ये बहुत ही अच्छा है। अगर आप सारनाथ आएँ तो ज़रूर यहाँ पे आएँ। तो सारनाथ का जो अभी नाम है वो सारनाथ है, इससे पहले नाम था सारंगनाथ और ये बौद्ध धर्म का तीसरा तीर्थ स्थल है। एंट्री गेट से हम एंटर होते हुए यहाँ पे बहुत ही अच्छा गार्डन बनाया है। लुम्बिनी नेपाल कपिलवस्तु में भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था। बौद्ध गया बिहार में उन्होंने तपस्या करके ज्ञान की प्राप्ति की। और तीसरा स्थान है सारंगनाथ, जहाँ पे गौतम बुद्ध ने अप, सबसे पहले अपने पांचों शिष्यों को उपदेश दिया। आज जहाँ पे हम खड़े हुए हैं, बौद्ध धर्म का निर्माण यहीं से हुआ है और वह पूरे विश्व में फैला है। चौथा स्थान है कुशीनगर, जहां उन्होंने अपने शरीर को त्यागा था। सामने जो आप देख रहे हैं वहां पे चार मुद्राएं बनी हुई हैं। ऊपर वाली ध्यान मुद्रा है, बीच वाली आशीर्वाद मुद्रा है और बाजू वाली धर्म चक्र परिवर्तन है। और ये उसी पेड़ की शाखा के नीचे बनी हुई है जहां पर भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति। अब सामने जो आप टेम्पल देख रहे हैं उसे थाई टेम्पल कहा जाता है, क्योंकि इसका पूरा जो खर्चा है वो थाई गवर्नमेंट उठाती है। इस मंदिर के अंदर जो भगवान बुद्ध की मूर्ति है वो नौ मीटर की है और एक ही पत्थर से बनी हुई है जिस पे सोने की पॉलिश की गई है। गौतम बुद्ध जो है वो राजा के पुत्र थे। जब उनका जन्म हुआ उनके एक सप्ताह बाद उनकी माता की मृत्यु हो गई थी और जब उनका जन्म हुआ तब उनके पिता बहुत खुश थे। उन्होंने सभी को भोजन में बुलाया, उसमें साधु संत बहुत से महात्मा आए और उन्होंने कहा कि ये संत बन जाएंगे, इनको घर में ही रखा जाए। तो उनके पिता को चिंता हुई कि अगर मेरा बेटा संत बन जाएगा तो मेरा राजपाट कौन संभालेगा। तो उन्होंने सोलह साल तक उनको घर पे ही रखा और उनका लालन पालन उनकी मौसी ने किया। तीन चीज़ें उनसे छुपा दी गई, बुढ़ापा, बीमारी और मृत्यु। और उनकी शादी कर दी गई, जिससे उनका एक पुत्र हुआ जिसका नाम राहुल था। उनकी पत्नी के द्वारा उन्हें उन सब बातों का पता चला जो उनसे छुपाई गई। तो सोलह साल के बाद वो तपस्या करने के लिए निकल गए। सामने जो आप मूर्ति देख रहे हैं ये ब्लैक स्टोन से बनी हुई गौतम बुद्ध की मूर्ति है और आपने यहाँ पे लाफिंग बुद्धा की मूर्ति भी देखी है। सामने जो आप मूर्ति देख रहे हैं ये अफ़गानिस्तान बामियान से कॉपी करके बनाई गई है, जो तालिबानियों ने तोड़ दिया था। और यहाँ पे बहुत ही अच्छे नील कमल लगे हुए हैं और इस तरीके से बीच में गार्डन बनाया है जिसमें बहुत सारे कमल लग रहे हैं। बामियान में पहाड़ों को काट काट के बहुत सारी गौतम बुद्ध की मूर्तियाँ बनाई गई थी, लेकिन इस समय अब कुछ भी नहीं है। उसी को कॉपी करके यहाँ पे बनाया गया और इसका उद्घाटन किया गया था, जिसका उद्घाटन करने के लिए थाईलैंड के प्रधानमंत्री यहाँ पे आए थे।
सोलह मार्च दो हज़ार ग्यारह।
पहले थाईलैंड के बहुत सारे लोग यहाँ पे रहते थे और यहाँ का ख्याल रखते थे, लेकिन कोविड की वजह से अभी कुछ भी नहीं है। और ये है अशोक चक्र, जो अब हम हमारे फ्लैग में यानी कि झंडे में देखते हैं। तो ये रहा पूरा टोटल एक गार्डन बना हुआ है जहाँ पे Gautambuddh के बारे में आपको काफ़ी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे आपको लोकल गाइड भी मिल जाएंगे जिनसे आप पूरी जानकारी मिल जाएगी। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लाइक और शेयर करना।